सभी बच्चों को नमस्कार। बात हम मैथमेटिक्स की कर रहे थे, जाड़े की वजह से टोपी लगा रखी है, है? और मैथमेटिक्स की कर रहे थे, नहीं हमने बता दिया कि आप समझें कि टोपी लाल है, हाँ टोपी तो लगाई हुई है। हम RDSHARMA का सोल्यूशन प्रोवाइड कर रहे थे जिसमें 29.1 एक्सरसाइज की हम बात कर रहे हैं। देखिए हम दो दो तीन तीन क्वेश्चन अपलोड कर रहे हैं, एक साथ 20-22 क्वेश्चन अपलोड नहीं कर रहे, ठीक है। हम बात सिक्सटीन क्वेश्चन की कह रहे हैं। सिक्सटीन क्वेश्चन कह रहा है कि भाई प्रूफ करिए कि limit x tending to a greatest integer x is equal to greatest integer a। पहले तो इसके बारे में बात कर रहे हैं कि भाई ये बताओ, तो पहले तो ग्रेटेस्ट इंटीजर का कंसेप्ट आपको क्लियर होगा क्योंकि इसके पहले क्वेश्चन ऑलरेडी पंद्रहवां क्वेश्चन है, इसमें हम बता चुके हैं, ठीक, वो आपने देख लिया, फिर भी समझ लीजिएगा। ग्रेटेस्ट इंटीजर का मतलब होता है कि जैसे ग्रेटेस्ट इंटीजर टू है तो तो टू ही रहेगा। किसी भी ग्रेटेस्ट इंटीजर का मतलब होता है कि उसके पहले, या वो खुद इंटीजर तो अच्छी बात है, अगर वो इंटीजर नहीं है तो उसके सबसे, उसके जस्ट पहले से सबसे बड़ा इंटीजर हो। कैसे? जैसे मैं आपसे कहूँ ग्रेटेस्ट इंटीजर 2.1 की बात कर रहा हूँ, तो नंबर लाइन में ये 1 है, ये 2 है, ये 3 है, तो 2.1 यहीं यहाँ कहीं आएगा, तो 2.1 is not integer. तो 2.1 के पहले जो सबसे बड़ा इंटीजर हो तो उसके पहले सबसे बड़ा इंटीजर 2 है, उसके बाद सब छोटे हैं ना, तो ये 2 हो जाएगा, ठीक है। जैसे ये माइनस वन है, ये माइनस का 2 है, और आपसे कहा गया माइनस वन पॉइंट टू, तो माइनस वन पॉइंट टू यहाँ आ जाएंगे ना, माइनस वन पॉइंट टू, तो उसके जस्ट पहले कौन सबसे बड़ा नंबर है, माइनस टू, तो इसका आंसर माइनस टू हो जाएगा। तो ये कंसेप्ट है, है ना। अब जरा यहाँ देखिए, हमको ये कहा गया है कि इसकी वैल्यू बताइए जहाँ एक रियल नंबर है। तो देखिए आप जानते हैं कि इसको कैसे सॉल्व किया जाता है। मैं लेफ्ट हैंड साइड अगर मैं लेता हूँ तो कैसे सॉल्व करेंगे, तो हम जानते हैं कि अगर ए टेन ए प्लस है तो हम राइट Limit की बात करते हैं, और उसमें ए की जगह क्या रखते हैं, एक्स को क्या रखते हैं, ए प्लस एच रखते हैं ना, मालूम है ना। तो यानी इसको लिखा जाएगा ए प्लस एच, लिख दिया हमने, और limit h tending to zero है। एच जीरो नहीं है, जीरो एक पॉजिटिव नंबर है जो जीरो के बहुत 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 क्लोज है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर नंबर लाइन में हम ए यहाँ शो कर दें तो ए प्लस का मतलब ए के बाद में एक छोटा सा नंबर है ये, ठीक है। तो अगर इसकी वैल्यू निकालें तो ए के पहले क्या नंबर लेंगे ना, तो इसकी वैल्यू ए ही तो आएगी, ठीक है। और अगर ए कोई इंटीजर है मान लिया, तो अगर ए लिख रहे हैं तो इसकी वैल्यू भी ए आएगी, इसका मतलब ये हम ए के बराबर इसको लिख सकते हैं, तो इसका मतलब दोनों चीजें सेम हो गई, ए प्लस एच ए है और ए की वैल्यू भी ए है, तो दोनों वैल्यू सेम हो गई, प्रूफ हो गया। फिर आपसे कह रहे हैं Limit एक्स टेंडिंग टू, अगले पार्ट में आपसे कह रहे हैं कि limit x tending to one minus greatest integer x निकालो। तो वन माइनस का मतलब क्या होता है कि एक्स को क्या लिखेंगे, वन माइनस एच लिखेंगे, और Limit एच क्या लिखेंगे, जीरो लिखेंगे। तो नियम क्या है, भाई नंबर लाइन के हिसाब से वन ये हो गया, जीरो ये हो गया, टू ये हो गया, और वन माइनस का मतलब वन के बहुत क्लोज लेकिन थोड़ा पहला नंबर, तो वन के पहले यहाँ कहीं आएंगे पॉइंट नाइन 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 कुछ भी हो सकता है, तो उसके पहले सबसे बड़ा इंटीजर कौन सा है, जीरो, इसकी वैल्यू क्या आएगी, जीरो आएगी, ठीक है। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर का ज्ञान आपको होना चाहिए, ठीक है। तो दिस इज सिक्सटीन क्वेश्चन। अब देखिए इसे सेवनटीन क्वेश्चन क्या कह रहा है कि limit x tending to two minus x upon greatest integer x की वैल्यू क्या होगी पहले निकालो। तो देखो हम जानते हैं कि इसका तरीका क्या होता है, अगर टू माइनस लिखा है तो एक्स को हम क्या लिखेंगे, टू माइनस एच, और नीचे लिखेंगे greatest integer two minus h, और Limit क्या लिखेंगे, limit h tending to zero. अब सावधान, देखो जो ग्रेटेस्ट इंटीजर है उसमें एच की वैल्यू नहीं रखी जाती, ये आप जानते हैं। तो हम क्या करेंगे, ऊपर तो हो जाएगी टू वैल्यू, या नीचे देखिए अगर आप टू माइनस करोगे तो नंबर लाइन में क्या होता है, ये टू है ये वन है, तो टू माइनस बोले तो टू के बिल्कुल पहले कोई भी नंबर होगा, बहुत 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 क्लोज टू के, और उसके पहले जो इंटीजर होता है वो लिखा जाता है ना, तो इसकी वैल्यू वन आ गई, यानी कि लेफ्ट हैंड जो राइट जो लेफ्ट हैंड Limit है टू पे उसकी वैल्यू क्या आई है, टू, ठीक है। अब राइट पे आ जाओ, मतलब दोनों दिए हैं ना उन्होंने, उन्होंने कहा इक्वल है नहीं है ये दिखाओ। अब Limit ये कह रहे हैं कि भाई टू प्लस भी निकालो, x tends to two plus x upon greatest integer x निकालो। तो हम जानते हैं टू प्लस का तरीका क्या होता है, एक्स को हम टू प्लस एच लिखते हैं, तो ये क्या जाएगा, two plus h upon greatest integer two plus h limit h tending to zero. तो यहाँ तो टू आएगी वैल्यू, यहाँ क्या आएगी, देखिए टू प्लस एच का मतलब क्या होता है नंबर लाइन पे, टू के बिल्कुल आगे, बहुत क्लोज हैं लेकिन थोड़ा आगे हैं, तो यानी आगे मतलब टू से आगे पहुंच गए आप टू पॉइंट समथिंग। तो हम जानते हैं वैल्यू क्या होती है उसके जस्ट पहले इंटीजर, और पहले इंटीजर क्या है टू, तो इसकी वैल्यू टू आ गई, तो वन वन आ गया। तो आपने क्या देखा, आपने देखा कि limit x tending to two minus x upon greatest integer x is not equal to limit x tending to two plus x upon greatest integer x, ये इसकी वैल्यू इक्वल नहीं है, ठीक। ये सेवनटीन्थ क्वेश्चन हो गया। देखिए एटीन्थ कह रहा है, ये बिल्कुल सेवनटीन्थ क्वेश्चन समझिएगा कि थ्री प्लस पे x upon greatest integer x और थ्री माइनस पे इक्वल है कि नहीं है। तो ये तो अभी हमको पता है कि ये इक्वल नहीं आएगा, लेकिन हम इसको बता देते हैं क्या तरीका होता है। एक्स को यहाँ क्या लिखेंगे, यहाँ लिखेंगे three plus h greatest integer three plus h. अगर आपको ये प्लस लिखने का तरीका समझ में नहीं आ रहा है तो आप बार बार अगर तरीका बताएंगे तो फिर क्वेश्चन में टाइम बहुत लगेगा। इसके लिए पहला वीडियो आपका जो Introduction of Limit है उसको देख लीजिएगा, ठीक है। तो limit h tending to zero. देखो यहाँ तो एच को जीरो कर देंगे, थ्री आएगा, और यहाँ वैल्यू क्या आएगी, यहाँ वैल्यू भी थ्री आएगी, क्योंकि थ्री प्लस एच का मतलब थ्री से थोड़ा सा आगे, three point zero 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 one, और थ्री से थोड़ा सा आगे जाओगे तो ग्रेटेस्ट इंटीजर कहता है उसकी वैल्यू जो उसके जस्ट पहले इंटीजर होता है वही होता ना, तो थ्री आएगी वैल्यू, तो ये तो वन आ गई वैल्यू। यहाँ देखिए, यहाँ एक्स को क्या लिखेंगे, x minus h upon greatest integer x minus h, limit h tending to zero, ऊपर तो आ जाएगा आपका थ्री माइनस एच, क्या लिख रहा हूँ भाई, three minus h, three minus h, ऊपर तो थ्री हो जाएगा और नीचे थ्री के पहले मतलब two point nine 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 nine, तो उसके जो जस्ट पहले इंटीजर होता है वो लिखा जाता है ना टू, तो ये आ गया थ्री बाई टू। तो आप लिखेंगे they both are not equal. वे आपसे पूछ रहे थे कि क्या ये इसके इक्वल है, तो आप लिखेंगे no they are not equal. Question number nineteen कह रहा है limit x tending to minus five by two, minus five by two बोले तो माइनस टू पॉइंट फाइव, तो पहले तो नंबर लाइन में पहुंच जाइए और माइनस टू पॉइंट फाइव यहाँ पर नंबर लाइन में होगा, माइनस टू और माइनस थ्री के बीच में, ठीक है। और इसके पहले जो इंटीजर है वो माइनस का थ्री है, ये ध्यान रखिएगा, माइनस टू पॉइंट फाइव के पहले जो इंटीजर है वो माइनस का थ्री है, ठीक है। तो पहले तो हम लेफ्ट हैंड Limit निकालते हैं। लेफ्ट हैंड Limit किस पे निकालना है, limit x tending to minus five by two minus f x, ये लिखते हैं, है ना, मैंने इसको एफ एक्स माना है, तो ये लिखा जाएगा f minus five by two minus h और limit h tending to zero, यानी यहाँ लिखेंगे ग्रेटेस्ट इंटीजर में minus five by two minus h. जरा नंबर लाइन पे आइए, minus five by two minus h का मतलब हुआ कि माइनस फाइव बाई टू से थोड़ा सा पीछे, तो जब थोड़ा सा पीछे आओगे तो यहीं कहीं रहोगे ना, रहोगे तो माइनस टू और माइनस थ्री के बीच में ही, तो आपको ग्रेटेस्ट इंटीजर में उसके पहले का इंटीजर चाहिए तो उसके पहले आएगा माइनस का थ्री, तो ये हो गया लेफ्ट हैंड Limit. समझ में आ गई बात। अब राइट हैंड Limit हम इसी में कर लेते हैं, आप ना उसी में ओवर राइटिंग करना, यहाँ प्लस, यहाँ प्लस और यहाँ प्लस, तो प्लस का मतलब इसके फाइव बाई टू के बहुत क्लोज इधर इस साइड पॉजिटिव साइड में, तो रहोगे तो यहाँ फिर भी आप माइनस थ्री और माइनस टू के बीच में, तो इसके लिए फिर माइनस थ्री आएगी, तो आप लिखेंगे left hand limit is equal to right hand limit, इसकी वैल्यू क्या आएगी, माइनस का थ्री। तो this is nineteen question. Next the next video. नमस्कार।